आइए इस वीडियो के अंदर हम देखते हैं कि zoom मीटिंग का शेड्यूल जो होता है वो किस तरह से चेंज किया जाता है। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकॉन के बटन को भी प्रेस कीजिए। डिजिटल स्कूल एंड्रॉयड ऐप को प्ले स्टोर में से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दी गई है। सबसे पहले आपको क्या करना है, जैसे ही यहाँ पर हम zoom को ओपन करते हैं, आपके सामने स्क्रीन पर देखिए यहाँ पर, अब यहाँ पर देखिए स्टार्ट अ मीटिंग, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यूज पर्सनल मीटिंग आईडी, यहाँ पर भी आपको क्लिक करना है। उसके बाद स्टार्ट पे जाना है। अब देखिए यहाँ पर पूरी यहाँ पर सिचुएशन समझ के लीजिए। जैसे ये पेज ओपन होगा, आपको यहाँ पर डेट, उसके बाद फ्रॉम, उसके बाद टू, उसके बाद टाइम जोन, उसके बाद रिपीट, ये तमाम चीज़ें यहाँ पर नज़र आएंगे। अब यहाँ से डेट क्या कर सकते हैं, हम चेंज कर सकते हैं। अगर हमको 21 मई 2021 को रखना है तो यहाँ पर देखिए मैंने डेट सेट किया, उसके बाद यहाँ पर हम टाइम भी सेट कर सकते हैं। पहले जो मीटिंग थी वो 12 बजे की थी, अब मैं क्या करता हूँ, ये 12:30 की मीटिंग करता हूँ। कभी-कभी क्या होता है कि शेड्यूल अचानक चेंज हो जाता है और हमको क्या करना पड़ता है, फिर वो टाइम जो होता है इसके अंदर सेट करके हमको वापस से इनवाइट लिंक भेजनी पड़ती है। तो शेड्यूल मीटिंग यहाँ पर मैंने चेंज कर दिया। उसके बाद अब इसको मैं व्हाट्सअप, फेसबुक या मेल के ज़रिए मैं इसको शेयर करता हूँ। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकॉन के बटन को भी प्रेस कीजिए। ऐसे नए नए टेक्निकल वीडियोस हम कंटिन्यूसली लेकर आ रहे हैं, तो आपको देखना है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को। अब यहाँ पर आप अगर टाइटल भी चेंज करना है आपको तो यहाँ से कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर डिजिटल स्कूल ये टाइटल यहाँ पर दे रहा हूँ। उसके बाद डन करना है। जैसे ही यहाँ पर डन कर देंगे आपका शेड्यूल क्या हो जाएगा, मुकम्मल तौर पर सेट हो जाएगा। अब हम यहाँ से इनवाइट पे क्लिक कर सकते हैं। इनवाइट पे जैसे हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जीमेल ओपन होता है, उसके बाद व्हाट्सएप ओपन होता है। तो जहाँ चाहे हम वहाँ पर उसको पेस्ट कर सकते हैं या फिर वो लिंक को कॉपी करके हमको जहाँ चाहे वहाँ पर हम उस कॉपी लिंक को सेंड कर सकते हैं पेस्ट करके। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में zoom app से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मैंने बनाया हूँ, ज़रूर देखिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, अपने स्टूडेंट्स को शेयर कीजिए, अपने रिलेटिव्स को शेयर कीजिए।
तो आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर मैं एक बार फिर से आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर आपको टाइटल चेंज करना है तो टाइटल चेंज कर सकते हैं, डेट चेंज करना है तो डेट चेंज कर सकते हैं, टाइम चेंज करना है तो टाइम भी चेंज कर सकते हैं। इनवाइट पे क्लिक किया, जीमेल मेल, उसके बाद मैंने उसको कॉपी किया। अब यहाँ पर मैं व्हाट्सएप के ज़रिए उसको पोस्ट कर रहा हूँ, सेंड कर रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैं यहाँ पर एक नंबर पे क्या कर रहा हूँ, उसको सेंड करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो बहुत ही आसान तरीका है, आप इसको इस्तेमाल कीजिए। बहुत ही अच्छा ऐप है ये zoom मीटिंग के लिए, ऑनलाइन टीचिंग के लिए। अब देखिए यहाँ पर मैं उसको पेस्ट कर देता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर topic digital school, time May twenty one two thousand twenty one. उसके बाद देखिए यहाँ पर आपके सामने स्क्रीन नज़र आ रही है। यहाँ से हम स्टार्ट कर सकते हैं मीटिंग को और एंड भी कर सकते हैं। तो चलिए अब चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बहुत सारे टेक्निकल वीडियोस बताए गए हैं, तो उन्हें ज़रूर देखिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स बॉक्स में अपने कमेंट ज़रूर दीजिए। मिलते हैं एक नए टेक्निकल वीडियो के साथ।